स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत है आपका यूट्यूब के चैनल अबेकस सीखो में। अबेकस की जो हमारी श्रृंखला चल रही है वो आपने पिछले वीडियो देख लिए होंगे, ऐसी उम्मीद करते हैं। आज हमारी जो अबेकस की क्लास है वो अबेकस के बिग फ्रेंड के नेगेटिव कंपोनेंट्स को लेकर चल रही है। नेगेटिव कंपोनेंट्स की भी पिछली लगभग छः सात क्लासेस हो चुकी हैं। अब अगली क्लास जो है हमारी बिग फ्रेंड फार्मूले के नेगेटिव कंपोनेंट्स की क्लास नंबर माइनस टू फार्मूले को लेकर है। माइनस टू यानी उसके पहले की तीन, तीन, छः और सात क्लासें नेगेटिव कंपोनेंट्स की अकेले हो चुकी हैं और बाकी की जो क्लासें हैं पॉजिटिव कंपोनेंट्स की भी हो चुकी हैं इतनी ही सारी, और कुछ डायरेक्ट एडिशन और सब्सट्रैक्शन को लेकर क्लासेस हो चुकी हैं। जैसे ही आप आगे बढ़ते जाएंगे नेक्स्ट लेवल पर, ये क्लास की स्थिति जो है हार्डनेस है वो बढ़ती जाएगी, यानी कठिनाई का स्तर निरंतर बढ़ता जाएगा। तो कठिनाई का स्तर निरंतर जैसे ही बढ़ेगा तो आप कठिन चीज़ें आसानी से ग्रहण नहीं कर सकते, और जब कठिन चीज़ें आसानी से आप ग्रहण नहीं कर सकते तो उसकी शुरुआत आपको ऐसे शुरुआत से ही करनी पड़ेगी। जैसे कि आप एक छोटा सा बच्चा है, कोई भी है बालक, अगर उससे कहें कोई भारी वजन उठाने के लिए तो उसके लिए उठाना संभव नहीं है, लेकिन अगर वो नियमित अभ्यास करे, छोटी-छोटी चीज़ों को उठाना चालू करे, पहले थोड़ा वजन उठाए, फिर उससे थोड़ा ज़्यादा, फिर थोड़ा ज़्यादा, तो वो ऐसे ही उसकी मसल्स डेवलप हो जाएंगी और वो भारी से भारी वजन को, भरकम वजन को भी उठा सकता है। अब ये बात जो हमारे शरीर पर, हमारी मसल्स पर, हमारी बॉडी पर लागू होती है, वही बात हमारे मस्तिष्क पर भी लागू होती है। जब हम निरंतर अभ्यास से छोटी-छोटी कैलकुलेशन की प्रैक्टिस करते रहेंगे तो जब उनकी आदत हमें पड़ जाएगी तो बड़ी-बड़ी कैलकुलेशन को भी हम आसानी से कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज की क्लास। माइनस टू, तो आपको याद क्या रखना था बिग फ्रेंड फॉर्मूले में बताया आपको, पिछली कई क्लास में बार-बार रिवीजन करवाया जाता है कि जब टू नंबर्स का एडिशन टेन के इक्वल हो जाता है तो वो एक दूसरे के फ्रेंड हो जाते हैं। नॉर्मल सी बात है, जैसे nine plus one equal to ten है, तो nine plus one equal to ten है, nine plus one equal to ten है, तो यानी नाइन और वन टू नंबर्स हुए, इन टू नंबर्स का एडिशन टेन के इक्वल हो गया। जब टेन के इक्वल हो गया तो ये एक दूसरे के फ्रेंड हो गए। तो जैसे भी आप क्लास में बच्चे पढ़ रहे हैं आप लोग, तो आपस में आपके फ्रेंड होते हैं। जब आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो आपकी हेल्प कौन करता है? आपके फ्रेंड करते हैं। ऐसे ही ये नंबर एक दूसरे की हेल्प करते हैं, इसलिए हम अबेकस में इन्हें फ्रेंड कहते हैं एक दूसरे का। ठीक है, समझ में आ गया। तो नाइन का फ्रेंड वन है, एट का फ्रेंड टू है, सेवन का फ्रेंड थ्री है, सिक्स का फ्रेंड फोर है और फाइव का फ्रेंड फाइव। अब यहाँ के बाद फिर वो जो नंबर्स ऊपर थे वही रिपीट होते हैं।
यानी फोर का फ्रेंड सिक्स हो जाता है, थ्री का सेवन हो जाता है, टू का एट हो जाता है और वन का नाइन हो जाता है। अब बात कर लें टू का फ्रेंड, टू का फ्रेंड एट है और प्लस का फ्रेंड माइनस होता है और माइनस का फ्रेंड प्लस होता है, ठीक है। तो प्लस टू का फ्रेंड माइनस एट, लेकिन माइनस टू का फ्रेंड होगा प्लस एट, माइनस टू का फ्रेंड प्लस एट होगा, इसलिए हमारा फॉर्मूला बन जाता है minus two equal to plus eight minus ten. कुछ क्वेश्चंस में हम इसका प्रयोग करेंगे इन सब में। इसके पहले के जो फॉर्मूले हैं वो आपको पहले ही याद होने चाहिए, क्योंकि वो हम पिछली क्लासेस में पढ़ चुके हैं। अगर वो याद नहीं होंगे क्योंकि उनका उपयोग भी यही होगा। जैसे ही स्तर हम आगे बढ़ेंगे, इसका मतलब ये थोड़ी होता कि हम नई चीज़ सीख गए, नया फॉर्मूला सीख गए, पिछला भूल जाए, तो ऐसा तो नहीं करना चाहिए ना। तो पिछले फॉर्मूले भी याद आपको होने चाहिए, और अगर आपको याद नहीं है पिछले फॉर्मूले और उसमें प्रॉब्लम्स आ रही हैं आपको, तो आपको पिछले वीडियो को बार-बार देखना चाहिए ताकि आप अबेकस आसानी से सीख। फिर हम देखते हैं इस क्वेश्चन को। ये पहला क्वेश्चन है हमारा, पहला क्वेश्चन को देखते हैं। पहला क्वेश्चन जो है वो क्या है यार, eight plus two minus eight plus two, plus two के लिए माइनस एट प्लस टेन, तो ये माइनस एट और प्लस टेन कर दिया। फिर माइनस टू करना है, माइनस टू के लिए plus eight minus ten, eight answer आ गया हमारा, ये हो गया एट। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, अब एक क्लियर करते हैं। Two plus eight minus two, ये टू हो गया, प्लस एट, एट नहीं हो रहा, एट का फ्रेंड क्या होगा, टू होगा, तो प्लस एट का friend minus two plus ten, और फिर माइनस टू के लिए plus eight minus ten, answer five six seven eight, eight हो गया, तो इसको हम एट नोट कर देते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, three plus seven plus seven, seven का फ्रेंड थ्री, प्लस सेवन करना है तो माइनस थ्री प्लस टेन, फिर माइनस टू करना है, माइनस टू के लिए plus eight minus ten, eight answer. Next question देख लेते हैं, nine nine plus eight plus eight के लिए माइनस टू प्लस टेन, फिर minus two minus two direct हो रहा है इस बार, वन फाइव फिफ्टीन आंसर आ जाएगा, फिफ्टीन हो गया। नेक्स्ट देख लेते हैं, सिक्स प्लस फोर, फोर का फ्रेंड सिक्स प्लस फोर का फ्रेंड माइनस सिक्स, तो ये minus six plus ten minus two, minus two के लिए plus eight minus ten, eight answer हो गया इसका। नेक्स्ट देख लेते हैं, nine nine plus one plus one, पिछला बिग फ्रेंड के फॉर्मूले हैं, प्लस वन वाला फॉर्मूला देखना, प्लस वन, वन का फ्रेंड नाइन, प्लस वन का friend minus nine, minus nine plus ten हो गया, minus two, minus two plus eight minus ten, तो एट आंसर हो गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Two two plus nine plus nine के लिए माइनस वन प्लस टेन और माइनस टू। माइनस टू के लिए क्या करेंगे, वो फॉर्मूला है जो टू का फ्रेंड एट माइनस टू का फ्रेंड प्लस एट, तो ये प्लस एट माइनस टेन फिर प्लस फोर प्लस फोर। अब देखो फोर का फ्रेंड क्या होगा, सिक्स होगा, प्लस फोर का friend minus six minus six और ये plus ten, one three thirteen. Next question eight plus four, eight हो गया, एट हो गया, प्लस फोर, फोर के लिए फोर का फ्रेंड सिक्स प्लस फोर का friend minus six plus ten plus four minus one minus one plus two minus two, minus two है तो माइनस टू, टू का फ्रेंड एट माइनस टू का फ्रेंड प्लस एट, ये plus eight minus ten, nine answer हो गया। नेक्स्ट देखते हैं three plus seven plus seven के लिए minus three plus ten minus two minus two के लिए plus eight minus ten plus three plus three के लिए माइनस सेवन और plus ten, one one eleven हो गया। आप ऐसे ही अबेकस से प्रैक्टिस करते रहेंगे तो ये सारे बीट्स एक दिन आपके माइंड में आ जाएंगे, आप ओरली कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है two two plus nine plus nine minus one plus ten minus two minus two plus eight minus ten minus seven minus seven direct हो जाएगा, तो one two two answer, two answer हो गया। नेक्स्ट देख लेते हैं six plus five plus five के लिए minus five plus ten plus nine plus nine के लिए minus one plus ten minus two minus two के लिए plus eight minus ten, one eight eighteen. Next seven plus five, ये seven plus five plus five minus five plus ten plus nine plus nine के लिए minus one plus ten minus two minus two, two का फ्रेंड एट माइनस टू का फ्रेंड प्लस एट, तो ये plus eight minus ten one nine nineteen. आपको ऐसे ही अबेकस से इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है, निरंतर आप प्रैक्टिस करते रहें और सीखते रहें। अगली क्लास जो है हमारी बिग फ्रेंड के नेगेटिव कंपोनेंट्स की माइनस वन की क्लास होगी। पिछली क्लास अगर आपने नहीं देखी है तो उनको ज़रूर देख लीजिए, तभी आपको ये सारी चीज़ें आसानी से समझ में आएंगी। क्योंकि आप क्लास मिस कर देते हैं फिर आपको लगता है कि समझ में नहीं आ रहा। और पूरी क्लासेस देखने के लिए आपको यहाँ वीडियो की स्क्रीन पर जो है पूरी प्लेलिस्ट की लिस्ट मिलेगी, आप वो पूरी प्लेलिस्ट देख सकते हैं, अबेकस के इंट्रोडक्शन को लेकर देख सकते हैं और स्टूडेंट्स को लेकर देख सकते हैं। सारी प्लेलिस्ट आपको मिल जाएंगी, उस प्लेलिस्ट में जाइए, सीरियल से सारे वीडियो हैं, उनको आप सारे देखना है आपको, तभी आपको क्लियर होंगी सारी चीज़ें। स्टूडेंट अबेकस से ही प्रैक्टिस करनी है, उसी से आप प्रैक्टिस करेंगे तभी आप परफेक्ट बन पाएंगे। क्योंकि कहावत है practice makes a man perfect. आप प्रैक्टिस करेंगे तो आप परफेक्ट हो जाएंगे। तो आप ऐसे ही प्रैक्टिस करते रहें और निरंतर आप अभ्यास करते रहें। Okay, thank you.